हेलो फ्रेंट्स आपका हमारी वीडियो पर स्वागत है आगे कट वीडियो में कटोरी व्ला। गोर्वीडिय ले यह अभी रिसेनट में किस तरह के से मेजर्मेंट लीए जाता है यह वीडियो भी डाला हुआ है सबसे पहले आपको perfect करी कैसे measurement ले लेना है उसके according आपको अपको अपनी cutting और drafting करनी है हमने अपने सभी measurements ले लिये हैं हमारा जो full length है वो 16 inch है 34 inch हमारे chest है waist round 31 है neck back हमारा 9 inch का है neck front हमारा 6 inch का है और sleeve length 10 inch sleeve round 10 inch apex to apex जो है 7 inch है shoulder to apex 11 है lower apex हमारा 14 inch है और जो shoulder से वो 16 inch है इतने नाप हमें इसके लिए जरूरी होंगे उसके बाद में आपको अपना ready shoulder कितना रखना है ये भी जरूरी है ready shoulder हमें इसमें 2 inches रखना है ready shoulder हम इसमें 2 inch का रखेंगे ready shoulder और अपने neck के shape के according हमें अपने shoulder chart में देखना है कि हमें इसमें shoulders कितने minus करने हैं तो हम इसे front से भी round shape मनाएंगे जो हमारा front neck होगा वो भी round shape का होगा और जो back neck होगा उसे भी हमें round shape में ही बनाना है mostly जब भी हम cutory blouse की cutting करते हैं तो हमारा front neck है वो round shape में ही होता है इसके अलावा कोई सावी neck हम उसमें create नहीं करते हैं और cutory blouse में हमेशा जो हमारा neck है वो छोटा ही बनता है उसमें ज्यादा बड़ा नहीं बनता है जो भी आपको अपनी blouse की length रखनी है वो अपने lower apex से 2 या 3 inch extra रखनी है दो inch आपको minimum रखनी ही है नहीं तो आपके जो blouse की length है वो कम हो जाएगी दो inch से आप ज्यादा भी रख सकते हैं पर दो inch से आपको कम नहीं रखनी है इसी हिसाब से आपको अपना measurement लेना है अब हमें सबसे पहले shoulder chart में shoulder कितने minus करने है यह चेक करना होगा उसके लिए हमें अपने ready shoulders की जरूरत है ready shoulders हमें 2 inch रखने है neck front हमें round shape रखना है neck shape भी हमें जरूरी है पहले हम neck का shape देख लेंगे और neck की जोतनी lane थे वो देखेंगे और shoulder chart में से हमें कितना minus करना है यह देख लेंगे back neck भी हमें round रखना है और back neck हमारा 1.5 inch का है इस तरीके से हमें दोनो neck के लिए shoulder chart में shoulders कितने minus करने हैं यह देख लेना है अब हम अपनी drafting start करते हैं सबसे पहले आपको अपने total shoulders को measure करना है total shoulders की marking इस तरीके से करेंगे हमारे 16 inch के shoulder है तो उसका half हम इस तरीके से mark करेंगे हमने 8 inch पर mark कर लिया है इसके बाद में यहां से हमें 1 inch shoulder down करने है यह वाला measurement सभी के लिए same होगा आपको पहले shoulders का half करना है और 1 inch यहां से down जाना है उस इस तरीके से marking करनी है यह वाली marking यह वाली marking भी सभी के लिए same रहेगी अब आपको इस line को इस line को ध्यान में रखते हुए दोनों lines को आपसे मिला लेना है और एक line को draw करना है इस तरीके से हम दोनों lines को properly मिलाएंगे पहले हमें अपने बेक पार्ट की rafting करनी है तो बेक पार्ट के according हमें कितना shoulder minus करना है यह हमें बेक लेना है हमारा जो back neck है वो deep है तो हमें back neck में 3 inches का shoulder minus करना है 3 inches के shoulder हम किस तरीके से minus करेंगे इस तरीके से आपके जितने भी ready shoulder से हमारे 16 inch के shoulder है 16 inch में से हमें 3 inch minus करना है तो 13 inches हमारे shoulder साएंगे इसका हम half करेंगे और इस तरीके से inch tape को रखते हुए हम अपने shoulder की marking कर लेंगे इस तरीके से हमारा ये back part का shoulder है वो minus हो जाएगा अब हमें armhole की line निकालनी है तो armhole line निकालने के लिए हमें chest का 6th part करना है प्लस half inch करना है अगर आप अपने armhole को थोड़ा lose रखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर half के जगा पर one inch भी lose कर सकते हैं हमारा जो ये chest का 6th part प्लस half inch है 6.25 तो हम सवा 6 inch पर इस तरीके से marking कर लेनी है ये जो हमारा ये वला पॉइंट है हमेशा हमें यही से अपनी मार्किंग को करना है इस तरीके से हम सवा 6 inch पर एक मार्किंग कर लेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रो कर लेंगे अब आपको आर्मोल लाइन निकालने से पहले एक चीज का ध्यान रखना होगा कि जब भी आप अपनी आर्मोल लाइन निकालेंगे तो अगर आपके दोनों नेग डीप होंगे तो आपको आर्मोल की लाइन निकालने के लिए चेस्ट का 6th part प्लस 1.5 inch करना है बट अगर आपके दोनों नेग पैक रहेंगे तो आपको चेस्ट का 6th part करना है उसमें प्लस 1 inch करना होगा यह सभी के लिए सेम होगा इसी तरीके से आपको करना है अगर पैक नेग होगा तो उसमें आप 1 inch एड करेंगे और अगर दोनों नेग आपके डीप होंगे तो आपको उसमें 1.5 inch आर्मोल लाइन निकालने के लिए एड करना होगा इस तरीके से हमने अपनी आर्मोल लाइन को निकाल लिया है अब हमें इसमें losing aid करनी है तो losing का हमें यह ध्यान रखना है कि अगर आपका नेग deep है तो आपको उसमें losing add नहीं करनी है और अगर आपका नेग जो है चोटा है तो उसमें आपको losing add करनी होगी हमारा अगर जो neck है वो chest line से नीचे जाता है तो हमें उसमें losing aid करने की जरूरत नहीं है पर अगर आपका जो neck है वो chest line से उपर जाता है तो हमें इसमें losing aid करनी होगी हमारा ये back part है इसका जो हमारा neck है broad है इसलिए हमें इसमें neck की इसलिए हमें इसके चेस्ट में losing aid नहीं करनी है, इसलिए बिना losing aid किये हमें chest का fourth part करना है और marking कर लेनी है, हमारा जो chest का fourth part है, इस तरीके से आपको chest निकालना है, chest में divide by four और आपका जो chest का part है वो निकल कर आ जाएगा, इसलिए लूजिंग के according हमें, इसे measure करना है हमें 6 8.62 मतलब हमें 209 इंच पर Mark करना है और हमके हमें 209 इंच का Marginate करेंगे इसके बाद में हमें अपने ब्लाउस की लेंथ को भी मेजर करना है बेक पार्ट में हम पहले जही हमारी लेंथ की मेजरमेंट ले लेंगे फ्रंट पार्ट में हमें बाद में लेना होगा हमें अपने back part की length front part से थोड़ी कम रखनी होती है इसलिए हमें 1 inch इसमें minus करना होगा 16 inch हमारे front part की length है तो हमें इसमें 15 inch के हिसाब से marking करनी है तो इस तरीके से हम 15 inch की marking करेंगे तो 15 inch में 1 inch add करना है तो हमारा 16 inch पर आएगा तो 16 inch पर हमें अपनी length को measure करना है और एक straight line को draw कर लेना है इस तरीके से हम अपनी length को measure कर लेंगे और एक straight line को draw करेंगे अब हमें यहां से हमाली west line को भी draw करना है तो west का भी fourth part करेंगे हमारा जो west का fourth part है 7.75 है मतलब पोने 8 inch पर हमें mark करना है इसके बाद में हमें back part में कोई भी tux नहीं लेना है इसलिए हम tux के लिए major tux के लिए extra margin नहीं लेंगे ये हमारा 2 इंच का extra margin है वो हमें लेना है, जो हमने उपर लिया था नहीं हमें नीचे भी लेना है अब हमें इन दोनों lines को आपस में मिला देना है margin वाली लाइन को हम margin के साथ में मिला देंगे अब हमें इसमें से हमारे Shoulders minus करने है Shoulder minus करना मैंने आपको बता ही दिया है जितने भी आपके ready Shoulders है 16 इंच के हमारे Shoulders है इसमें हमें 3 Inches minus करना है हमें Neck के пери isinin के minus करना होगा Shoulder chart में देख लेंगे इसमें हम 3 इंच माइनस करेंगे तो हमारा ये 13 इंच आएगा इसका हमें इस तरीके से हाफ करना है और यहाँ पर इंचे टेप को रखते हुए एक मार्किंग ले लेनी है इसके बाद में हमारी ये जो जितनी भी मार्किंग आती है 1.5 इंच हमारी आ रही है साड़े चेंच हमें नीचे भी मेजर करना है और स्ट्रेट लाइन ड्रो करनी है इस तरीके से हम दोनों लाइन को आपस में मिला देंगे अब हमें अपने आर्म हूल के शेप को ड्रो करना है तो आर्म है आर्म हूल का शेप ड्रो करने के लिए इस तरीके से हमारी जो armhole line है, उसका हमें half measurement लेना है, इस तरीके से हम half पर एक marking करेंगे, अब half part से हमें two points बाहर की तरफ जाना है, और two points हमें अंदर की तरफ आना है, जो अंदर वाली marking है, हमारी front armhole के लिए है, और जो बाहर की marking है, वो back armhole के लिए है, और जो हमने अब ये line draw की है, इस से मिनाते हुए, इस तरीके से एक line draw कर लेनी है, अंदर की side में, इसके बाद में जो हमारी ये बाहर वाली line है, इसे भी हमें इस तरीके से एक line draw करनी है, अब हम इसके armhole के shape को draw करेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ से 0.75 inch बाहर की तरफ measure करना है, इसके बाद में, इसे हमें अपनी chest line से मिलाते हुए, एक line draw करके round shape draw करना है, और एक chest line से हमने जो line draw की है, उसे इस तरीके से मिला देना है, तो यह हमारे back part की armhole की marking हो जाएगी, अब हमें armhole की marking करने के बाद, जो हमारी straight line और जो यह तिरशी वाली line है, इनके बीच में जितना भी margin है, इसे हमें बिल्कुल straight आगे की तरफ मिला देना है, इस तरीके से आपको देखना है कि यह अंदर कितना आ रहा है, यह हमारे point 75 है, तो point 75 पर हम mark करेंगे और इस line को हम straight कर देंगे, इस तरीके से हमें इसे straight कर देना है और अगर आपका नेक इसमें ज्यादा deep है तो आपको इसमें half inch और minus कर लेना है, इस तरीके से आप इसमें से half inch और minus करेंगे, और एक straight line और draw कर लेंगे, अब हमें जो इसकी cutting करनी है, हमें इसकी cutting इस वाली side से करनी है, यह हमारा पूरा इसमें से cut हो जाएगा, यह minus हमने क्यों किया है, इसे minus करने से ना तो हमारा neck की length कम होगी, बट जो हमारा shoulder है, shoulder में हमारे जो neck में losing होता है, वो losing खत्म हो जाएगा, और जो हमारा back part आगे की तरफ आजाता है, वो भी नहीं आएगा, इसके लिए आपको यह वाला margin है कम करना ज़रूरी होता है, अब हमें back part की यहीं तक marking करनी है, अब हमें अपने front part की marking करनी है, उसके बाद में ही हम इसकी cutting करेंगे, अब हमें इसमें भी सबसे पहले जितने भी आपके shoulder से उसके half पर एक marking कर लेनी है, 16 inches के half 8 inch पर हमने mark किया है, इसके बाद में हम यहां से 1 inch down जाएंगे, यह वाली marking सेम होगी और on fold वाली side से आपको 2.5 inch अंदर की तरफ आना है, यह marking भी सभी के लिए सेम होगी, अब इन दोनों points को मिलाते हुए हमें एक line draw कर लेनी है, इस तरीके से हमें line draw कर लेंगे, इसके बाद में आपको देखना है कि आपको आपके front part में जो shoulder कितने minus करने हैं, हमारा जो हमें lady shoulder रखना है, वो two inches कर रखना है, और जो हमारा front neck है, हमें round रखना है, और हमारा front neck हमें six inch कर रखना है, इन तीनों के according हमें shoulder chart में देख लेना है, कि आपको shoulder कितने minus करने है, इसके बाद में हमें अपनी chest line को निकालना है, हमें अपनी chest line निकालने है, तो chest line हमें किस तरीके से निकलनी है, चेस्ट का 6th part प्लस 1 इंच करना है, तो सवा छेंच हमारा इसमें भी आएगा, चेस्ट लाइन हमें यहां से मार्क करनी है, सवा छेंच पर हम इस तरीके से मार्क करना है, और यह हम पूरा देख लेंगे, दोनों को मिलाते हुए हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है अब हमें अपना आप मोल ड्रॉ करना है तो आप मोल के लिए सबसे पहले हमें इसमें से कितने शोल्डर माइनस करने है शोल्डर चार्ट में देख लेना है सबसें हमें अपने फ्रंट नेक में जो शोल्डर माइनस करने है वह 1.5 इंच के माइनस करने है उचितनी भी आपके रेड़ी शोल्डर है इसमें आपको बाको और 14 इंच आपको मार्किड के खाएगा और आफ इस तरीके से मेजर करेंगे और यहां पर इसे रखते हुए मार्किंग कर लेंगे अब यह जो आपकी मार्किंग है आप इसे इस तरीके से चेक करेंगे सवा साथ इंच पर हमारा यह आया है तो नीचे भी हमें सवा साथ इंच पर एक मार्किंग करनी है इस तरीके से मार्किंग करने के बाद दोनों मार्किंग को हम आपस में मिला करें कि स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे इसके बाद में हम इसका जो हमारी लाइन आई है इस लाइन का हाफ करेंगे इस तरीके से हमें इसके हाफ में मार्किंग करनी है marking करने के बाद में हमें इसके armhole को draw करने के लिए इसे two points अंदर की तरफ लेना है और इसमें हमें अपने back armhole को mark करने की ज़रूरत नहीं है इसलिए only हम front part को ही mark करेंगे और इस तरीके से एक line draw करेंगे यहां से हम point 75 बाहर की तरफ जाएंगे इस तरीके से point 75 हम बाहर की तरफ जाएंगे और अब हमें इसमें अपने armhole के shape को draw करना है सबसे पहले हमें अपना chest की marking कर लेनी है इसमें जो हमारा chest का fourth part करना है सबसे पहले हम अपने front neck की length देखेंगे हमारा six inch का front neck है तो six inch पर हमें marking कर लेनी है इस तरीके से six inch आपका जहाँ पर आता है वहाँ पर आपको marking कर लेनी है और straight line draw करनी है अब आपको इसमें losing के बारे में देख लेना है क्या आपको इसमें losing देनी है या नहीं losing हमें जब देनी होती है अगर आपका जो neck है वो आपकी chest line से उपर आता है तो आपको इसमें losing देनी पड़ती है और अगर chest line से नीचे आता है तो आपको इसमें losing देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है तो हमें इसमें कितनी losing देनी है ये भी हम आपको बताते है अगर आपका neck chest line से half inch या one inch नीचे जाता है तो आपको 1.5 inch की losing add करनी है अगर आपके chest line से 1 inch उपर neck जाएगा तो आपको 2 inch की losing add करनी है और अगर आपका chest line से जो neck है वो 2 या 3 inch उपर जाता है तो आपको इसमें 1.5 inch की losing add करनी होगी इसके according आप अपने chest line में losing को add कर लेंगे अब यहां पर जो हमारा जो नेक है वो चेस्ट लाइन से हाफ इंच उपर जा रहा है तो हमें इसमें डेड़ इंच की लूजिंग को एट करना होगा तो आपका chest का जो fourth part आएगा उसमें आपको डेरींच की losing add करनी है chest का fourth part हमारा है पोने 9 इंच पर है तो पोने 9 इंच में हमें डेरींच करना है सवा 10 इंच पर हम इस तरीके से हमारे chest की marking कर लेंगे उसके बाद में जो आपको margin अपने लिया था 2 इंच का margin हमने लिया था उसी तरीके से इसमें भी हमें 2 इंच का margin ले लेना है इस तरीके से आपको इसमें losing को add करना है अब आपको इस line को और इस line को मिलाते हुए अपने arm hole के shape को draw कर लेना है यहां से आपको 0.75 उपर की तरफ जाना है और अपने आर्म होल को इस तरीके से ड्रॉ करना है इसके बाद में जो आपको यह शोल्डर क्रॉस में है इसे आपको स्ट्रेट कर लेंगे इस तरीके से हमें से स्ट्रेट कर लेंगे इसके बाद में आपको एक चीश का ध्यान रखना है कि अगर आपका चेस्ट लाइन के ऊपर आपका नेक आ रहा है तो आपने जो इसमें हाफ एक्स्ट्रा इसमें से जो हमने हाफ इंच कट किया था बैक पार्ट में से इसमें से हमें नहीं करना है इसलिए हमें सिर्फ इसमें जो हमारी यह लाइन है इसे स्ट्रेट कर देना है हमें अपना रेडि शोल्डर रखना है उसकी तरीके से उसके अपको लेगे 1 इंच करती इसके बाद में आपका यह जो भी णे की बारमेस है यह इस तरीके से आजैएगी हमारी 4 इंच की बारमेस आई है अब हमें इस तरीके से नीचे भी हम 4 इंच पर एक मार्किंग कर लेंगे अब हम दोनों मार्किंग्स को आपस में मिला कर स्ट्रेट लाइन ड्रो करेंगे और अपने नेक का शेप इसमें हम ड्रो कर लेंगे इस तरीके से हम इसमें राउंड शेप को ड्रो कर लेंगे अब हमें अपने ब्लाउस की लेंध पर निशान लगाना है तो जो हमारी स्ट्रेट लाइन है वहां से हम अपने ब्लाउस की लेंध पर निशान लगाएंगे जितना आपका ब्लाउस की लेंध रखनी है उससे आपको वन इंच एक्स्ट्रा लेना है 16 inch है हमारी length तो हमें 17 inch पर इस तरीके से निशान लगा लेना है और हम इसे straight कर लेंगे इसके बाद में जो भी हमारे changes होंगे कटोरी blouse में इतने भी हमें changes करने हैं यह आपको बहुत ही ध्यान से देखना है यहां तक हमारा basic था अब हमें अपनी काटोरी की इसमें ड्राप्टिंग करनी है तो यह आपको विल्कुल ध्यान से देखना है इसमें थुड़ा हमें जो भी चेंज करना होगा वो आपको अच्छी तरीके से देखना होगा नौर्मलि हम हमारे सेभ्य ब्लाउज में याँ पर डाट लेते हैं बट हमें यहाँ पर इसमें डाट नहीं लेना है जब हम n heaom katori को अलग से ड्राइब करेंगे उसमें हमें अब इसमें अपने डार्ट को लेना हे अब हमें इसमें सबसे पहले अपने 11 इंचेस पर है तो हाफ इंच आपको एक्स्टर लेते हैं इसकी मार्किंग करनी है इसके बाद में हम यहां से अपेक्स टू अपेक्स की मार्किंग करेंगे हमारा अपेक्स टू अपेक्स 7 इंचेस है तो हम 3.5 इंचेस पर मार्क करेंगे इसकी हमें सिर्फ मार्किंग करनी है इसमें इसके आगे हमें कुछ भी नहीं करना इसके बाद में हमें अपने वेष्ट राउUND की मार्किंग करनी है तो वेष्ट राउं न का हम फोर्थ पार्ट करेंगे वेष्ट राउं का फोर्थ पार्ट हमना 7.75 है मतलब 8 इंच पर हमें मार्किंग करनी है इस तरीके से हम हमारे वेस्ट राउंड की मार्किंग करेंगे वेस्ट राउंड में हमें कोई losing एक नहीं करनी ही इसके बाद में जो हमने दो इंच का margin लिया था margin भी हमें ले लेना है अब हमें अपने fitting की marking को fitting के साथ में मिला लेना है इस तरीके से दोनों points को मिलाते हुए एक line draw कर लेंगे और यह जो हमारी margin है मार्जिन को मार्जिन से मिलाते हुए इस तरीके से लाइन डो कर लेनी है अब हमें इसमें अपने बेल्ट की मार्किंग करनी है तो बेल्ट की मार्किंग को आपको अच्छी तरीके से देख लेना है कि आपको अपने बेल्ट को इसमें से कितना निकालना है आप एक बार इस तरीके से देखिए जो हमारी इस तरीके से हमारा जो blouse है इस तरीके से हमारा blouse है इसमें से हमें अपने bels को बेल्ट को निकालना है तो हमें हमारे जो blouse की length है उसके 5th part divide by 5 करना है जितनी भी आपकी length है उसका divide by 5 करेंगे और उसके बाद में आपका जितना भी आएगा वो आपका इसमें belt का marking आजाएगा बट उसमें problem यह ही कि जो भी आपका belt का आएगा उसमें आपका जो extra margin है वो भी included आएगा इसलिए आपको जो आपका belt length divided by 5 करने के बाद जो भी आपका belt की marking के लिए आता है उसमें से आपको half inch minus करना होगा half inch हम इसलिए minus करेंगे क्योंकि हमारा जो margin इसमें include हुआ आया है उस margin को हमें अलग से जब हम अपने belt की cutting करेंगे उसमें हम अलग से add करेंगे इसमें से हमें उसे minus करना होगा इस तरीके से हमें अपने belt की length को निकालना है इस तरीके से हमारे जो blouse की full length है वो 16.5 inch की है इसमें आप divide करेंगे 5 inches से तो आपका जो length आएगा वो 3.3 आएगा इसमें से आपको minus half inch करना है अब इस तरीके से 2.8 मतलब पूने 3 inch पर आपको एक marking करनी है यह हमारे belt की marking होगी पूने 3 inch पर हमने marking कर ली है इसमें से हमने half inch जो minus करना था वो कर लिला है 3.3 inches हमारा आया था उसमें से हमने half inch minus किया है तो 2.8 inch हमारे belt की length आई है 2.8 inch पर हमें marking करनी है और straight line draw करनी है 2.8 inch पर जहाँ पर marking की थी उस line को हमने straight कर लिया है अब जो हमारा side वाला टक्स हो अब जो हमारा side वाला टक्स है उसे हमें इसमें से minus करना होगा क्योंकि side में हमारी जो ये crease आती है इस crease को हमें यहाँ से minus करना होगा अब हमें उपर से तीरे के लिए निशान लगाना है तो हमारी जो neck line है वहाँ से हमें 1 inch उपर की तरफ एक marking करनी है ये जो 1 inch हम उपर जाते हैं ये सभी markings के लिए same है जितना भी neck रहेगा उससे आपको 1 inch उपर की तरफ ही marking करनी है उसके बाद में हमें ये अपनी जो side वाली marking है इसे किस तरीके से लेना है ये भी हम देखते हैं इस side इस वाली marking के लिए आपको इस चीश का ध्यान रखना है कि अगर आपकी fitting वाली marking 35 से कम है अगर 35 से कम है तो आपको 1.5 inch इसे लेना है और अगर 35 से प्लस आपकी ये आती है तो आपको इसे 2 inches पर लेना है हमारे जो chest है वो 35.5 inch के हैं तो 35 से कम है तो हम यहाँ पर 1.5 inch पर एक निशान लगाएंगे अभी जो जहाँ पर से हमने 0.75 mark किया था वहाँ से हमें 1.5 inch अंदर की तरफ आना है ये आपके chest पर depend करता है chest अगर आपके 35 से कम है तो आपको 1.5 inch आना है और 35 से ज्यादा है तो आपको 2 inches अंदर की तरफ आना है अब हमारा जो shoulder to apex और apex to apex वाला निशान है उससे हमें हमारा जो fitting वाला निशान है वहाँ तक इस तरीके से इसे रखना है और हमें इसका center करना है इस तरीके से हम इसका center करेंगे और center पर एक marking करेंगे अब ये हमारा जितना भी आ रहा है हमें एक straight line 7-6 inch हमारा यहाँ पर आया है हम यहाँ पर भी इसे 7-6 inch mark करेंगे और उपर भी हमें इसे 7-6 inch पर mark करना है और एक स्ट्रेट लाइन हमें ड्रॉ कर लेनी है इस तरीके से हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है इसके बाद में जो हमें ये वाला पॉइंट मिला है और इस पॉइंट से मिलाते हुए हमें अपना राउंड शेप ड्रॉ करना है इस तरीके से हमें अपने कटोरी के शेप को ड्रॉ कर लेना है हमारी कटोरी की ड्रॉइंग तो हो गई है बट इसमें हमारी प्रब्लम आती है कि आर्म हूल में क्रीज आता है यहां वेस्ट राउन में हमें क्रीज आता है तो वो जो crease है हमें उसे minus करना होगा हम उसे किस तरीके से minus करेंगे या आप ध्यान से देखे एक बार अब हमें side की जो crease है उसे minus करने के लिए क्या करना हुगा जो हमारा यह apex to apex का point हमने लिया है उसे हमें यहाँ पर mark करना है सारे तीन इंच पर इस तरीके से आपको इसे मार्क करना है और जो आपने अपनी बेल्ट की ये लेंथ मार्क की है यहां से आपको हाफ इंच उपर जाना है और हाफ इंच नीचे मार्किंग करनी है इस तरीके से हाफ आफ इंच दोनों साइड में हम मार्किंग करेंगे अब यह जो दोनों पॉइंट्स हमें मिले हैं इन दोनों पॉइंट्स को हमें अपने इस वाले पॉइंट के साथ मिला देना है इस तरीके से हम इसे मिलाएंगे साइड में जो हमारी इस तरीके से इसे मिलाने पर जो हमारी साइड में क्रीज आती है वो क्रीज बिल्कुल माइनस हो जाएगी यह आपका पूरा क्रीज हमने इसमें से माइनस कर दिया है इस क्रीज को माइनस करने के बाद में जो हमारी उपर क्रीज आती है जो आर्म होल में क्रीज आती है उसे भी हमें इसमें से माइनस करना होगा इसके बाद में यहाँ पर हम जिस तरीके से 1.25 उपर की तरफ जाते हैं इसमें भी इसी तरीके से उपर जाना है और हमारे अपेक्स पॉइंट से इस लाइन को हमें मिला देना है इस तरीके से इसे हमें अपनी अपेक्स पॉइंट से मिलाना है इस लाइन को मिलाने के बाद में आपको 1.25 का हाफ करना है आप यहां पर भी इसे चेक कर लेंगे 1.25 का हाफ करेंगे तो हाफ आपको इधर नीचे के साइड लेना है और हाफ हमें उपर के साइड भी लेना है इस तरीके से हमें इस डार्ट को लेना है अब हम यहां पर जो 1.25 का डॉर्ट नॉर्मली लेते हैं हमें अपने कटोरी ब्लाउज में इस पर 25 इंच एक्स्ट्रा लेना है आप चाहें तो वन पॉइंट एक्स्ट्रा भी ले सकते हैं या तो फिर इससे थोड़ा सा ज्यादा भी एक्स्ट्रा ले सकते हैं तो आपकी जो साइट का क्रीज है वो यहां से माइनस हो जाएगा इस तरीके से हमारा यह पूरा डार्ट जो है माइनस हो जाएगा हमारा आर्मौल की क्रीज इससे खत्म हो जाएगी इस तरीके से हमारी यह आर्मूल की क्रीज खत्म हो गई, यहाँ पर हमारी जो साइड की क्रीज ही, वो भी खत्म हो जाएगे, अब हमें इसमें जो मारजिन एट करना है, वो अलग से एट करना है, इसके बाद में हमें हमारे इस measurement को measure करना है यह valley line हमें measure करनी है जो हमारी main line है यह हमारी 8 and 1 point extra आ रही है तो हमें इस तरीके से इस valley line को भी 8 and 1 point extra लेना है इस तरीके से उसके बाद में यहां से हमारा जो half inch नीचे आना compulsory है सभी के लिए इस तरीके से हम इसमें भी one and half inch अंदर की तरफ आएंगे इसके बाद में आपको इस तरीके से line draw करनी है और उपर वाला जो हमने ये dart लिया है उसे हमें इस तरीके से straight इसके साथ मिलाना है और हमें अपने new armhole की इसमें drafting कर देनी है इस तरीके से हमें यहां से half inch नीचे आना है और यह जो हमारे दोनों dot यह वाला जो हमारा main dart है इसे हमें measure करना है और दूसरे dart को भी इसी के according रखना है उसके बाद में हमने जो ये point बनाया है यहां से हमें नीचे half inch से straight line draw करनी है यहां से भी हमें straight line draw करनी है और इस और हमारे यह जो chest point है दोनों को मिलाते हुए अपना नया एक armhole हमें draw कर लेना है इस तरीके से हमें अपना एक नया armhole मिल जाएगा अब जब हम इस dart को इसके उपर minus करेंगे तो इस तरीके से हमारा यह जो नया armhole है इसके साथ में perfectly match हो जाएगा इस तरीके से आपको इसे कर लेना है अब यह जो नीचे वाला है हमारा इसे भी हमें measure करना है दोनों हमारी जो dart है वो बराबरी से आने चाहिए यह dart हमारा जितना यह सवा साथ पर आया है तो नीचे वाला डार्ट भी हमारा इसी तरीके से सवा साथ इंच पर ही आना चाहिए इसे हम आगे कर लेंगे इस तरीके से हमारा man dart यह वाला होगा अब हम इसे इस तरीके से इसके साथ में मिला देंगे अब हमें इसे एक चीज का और ध्यान रखना है कि कभी भी हमें हमारे दो फ्रंट और बैक दोनों के shoulders को बराबर इसे नहीं रखना है इसे लिए हमें इसका जो shoulder है थोड़ा सा इस तरीके से तिर्छा करना है's एक पोंट ही हमें इसके नीचे जाना है बिल्कुल हलका सा में पोंट नीचे जाते हुग हमें इसे सब्सक् yard आप डाट कर लेना है अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है अगर आप आपके बेल्ट में अगर आप अपने बेल्ट को स्ट्रेट रखना चाहते हैं तो आप इसमें शेप ना दें पर अगर आप इसमें शेप देना चाहते हैं तो इस तरीके से आपको वन इंच उपर की तरफ जाना है और ये वाला जो हमारा पॉइंट है वहां से हमें इस तरीके से इसे गोलाई में इस तरीके से शेव दे देना है दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए हम अपने बेल्ट को इस तरीके से शेव देंगे अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है अब हमें इसी तरीके से इसकी कटिंग कर लेनी है जितनी भी हमने मार्किंग की है मार्किंग के अकोर्डिंग हम इसे कट कर लेंगे इस तरीके से जो यह आपका डार्ट है इस पर आपको इस तरीके से फोल्ड करते हैं में एक प्रेस लगानी है प्रेस से यह आपका अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा अब आप इसे उपन करेंगे और जो यह आपकी मार्किंग है इसे आपको दूसरी वाली जो आपकी लाइन है उसके उपर इस तरीके से रख देना है तो यह देखे फ्रेंट जो हमाने अपना नया आरंवल रो किया था उसके उपर हमारी यह जो मार्किंग है यह आ गई है अब हम इसके उपर भी इस तरीके से प्रेस लगा लेंगे अब हमें इसकी कटिंग करनी है इसके साथ में बिल्कुल परफेक्ट शेप में आ जाएगा और आपकी जो यह कटोरी है आपको इसे फिर से शेप देना है इसे आप राउंड में इस तरीके से थोड़ा शाशा शेप देकर ठीक कर लेंगे अब हमें इसकी इसी तरीके से कटिंग कर लेनी है अब हम उपर से इसे कट करेंगे तो जो हमारा आर्मूल का शेप आया है वहां से हम इसे कट करेंगे जो हमारा सेकेंड आर्मूल था वहां से हमें इसे कट कर लेना है इस तरीके से हम इसमें से अपने बेल्ट को भी निकालेंगे और इसे भी हम कट कर लें इस तरीके से इसमें से हमें कटोली को भी कट कर लेना है अब हमें इस कटोली में भी मारजिन जो है एक्स्ट्रा एट करना है हम इस कटोली में भी एक्स्ट्रा मारजिन एट करेंगे और जो हमारा ये बेल्ट वाला साइड है इसे भी हमें मारजिन को एट करना है इस तरीके से हमने अपने तीनों पार्ट को कटिंग कर लिया है अब हमें इसमें मार्जिन की तरीके से एट करना है हम ये देख लेते हैं इसके बाद में जो हमारा ये बेल्ट हलका सा क्रॉस जा रहा है इसे हमें स्ट्रेट कर लेना है इस तरीके से हम इसे straight cutting कर लेंगे ताकि हमारा बिल्कुल भी यहाँ पर point नहीं बनेगा इस तरीके से इसे हमें थोड़ा सा straight cut करके सीधा कर लेना है अब हमें इसमें margin को add करना है हमें अपनी belt में margin add करना है तो हम बाड़ से cross रखेंगे तो यह cross हमें कितना रखना है इसे हम देख लेते हैं इस तरीके से हमारा margin है हमारा chest का fourth part आना चाहिए यह हमारा chest का fourth part पौने 8 inch होता है तो यह हमारा 8.5 आ रहा है मतलब 0.75 हमारा यह extra हो रहा है तो 0.75 हमें इसे तिर्चा रखना है इस तरीके से आप इसे रखेंगे और जो यहां से आपको पहले तो आपको यह clip और I के लिए 1.5 inch का margin ले लेना है और यहां से हम अपना 0.75 का एक मार्क करेंगे और इस मार्किंग के पास आपको इस मार्किंग के पास आपको इस तरीके से अपने बेल्ट को रखना है इस तरीके से हमें अपने बेल्ट को क्रॉस करके रखना होगा इस तरीके से क्रॉस रखने के बाद हम अपनी इस लाइन को इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से हमें क्रॉस जाना है और उपर से हम हमारा जो यह marking है इस तरीके से पहले mark करेंगे और फिर half inch का हम इसमें सिलाई का margin भी add करेंगे round shape में ही हम इसमें सिलाई का margin ऐट करेंगे इस तरीके से हमने अपने belt में सिलाई का margin ऐट कर लिया है इस तरीके से क्रॉस करने के बाद में हमें अपने वेस्ट राउंग की मार्किंग करनी है नीचे भी हमें इस तरीके से वेस्ट राउंग की मार्किंग कर लेनी है पौने 8 इंच पर हमने मार्क करना है उसके बाद में जो 2 इंच का हमने मार्जिन लिया है उस पर भी हमें इस तरीके से मार्क कर लेना है अब हमें यहां से यह जितना आ रहा है उस पर इस तरीके से सवा दो इंच यहां आया है तो सवा दो इंच हमें यहां पर भी लखना है इसके बाद में दोनों लाइंस को मिलाते हुए हमें एक डॉट डॉट वाली लाइन ड्रो करनी है, स्ट्रेट लाइन हमें इसकी ड्रो करनी है, इस तरीके से डॉट डॉट वाली स्ट्रेट लाइन हमने ड्रो कर ली है, इसके बाद में उपर में भी हमें अपना जो वेस्ट राउंड का मार्किंग है, वो करना है, पौने बोड़ा सा तिल शाल जाएगा तो यह मारकिंग लिए मारकिंग आई है अब हम इसके कटिंग कर लेंगे हमें से स्टरैट ही मिला देना है टकरैसल देखे मार्जिन हमने इसमें एक्स्ट्राइट कर लिया है इस तरीके से आप जब बेल्ट को कट करेंगे तो आपका जो फिटिंग में हैं बिल्कुल परफेक्ट आएगा और यह सेंटर में जो हमारी क्रीज आती है वो क्रीज भी नहीं आएगी अब हमें अपनी कटोरी को कट करना है इसके बाद में जो हमारा यह बेल्ट वाला मार्जिन है बेल्ट वाले पार्ट को हमें इस तरीके से रखना ही और इस वाली साइट से हमें इसमें हाफ इंच का मार्जिन लेना है और नीचे से भी हम हाफ इंच का इसमें मार्जिन ले लेंगे और बाकी सभी पार्ट को हमें एज़िटीज कट कर लेना है बाकी के शेप को हम एज़िटीज इसी तरीके से कटिंग कर लेंगे इस तरीके से दोनों साइड में मार्जिन लेने के बाद हमें की कटिंग कर लेंगे इस तरीके से इसे कट करने के बाद लेंगे में अब हमने अपने कटोरी को कट करना है अब हम अपने हमें अपनी कटोरी की मार्किंग करनी है तो कटोरी के लिए हमने इस तरीके से दोनों साइड में मार्किंग कर ली है अब आपको इस तरीके से अपनी कटोरी को रखना है इस तरीके से रखने के बाद में half inch हमें यहाँ पर extra लेना है वो half inch हमें दूसरी side में भी इसे extra लेना होगा इस तरीके से half half inch हमने दोनों side में ले लिया है इसके बाद में आपको अपनी जो cutory का यह तक से इसे open करना है और जो आपकी marking है जो आपके apex point की marking है उस पर इस तरीके से mark करेंगे और जो आपका यह shape है इसे भी आप यहाँ पर marking कर लेंगे marking करने के बाद आपको इसे वापस से सीधा कर देना है इसके बाद में हमें यहाँ से नीचे कितना आ जाना है इस चेश का ध्यान रखना है, तो आपको इस तरीके से यहां से, अगर आपका, अगर आपका चेस्ट पॉइंट 35 से कम है, तो आपको 1.5 पॉइंट नीचे आना है, और अगर आपका 35 से ज्यादा है, तो आपको 2 इंचे से उपर नीचे आना है, इसलिए हमारा 35 से कम है, तो य साड़े थिंच से के वीच में ठ데iksi का डाट लेते हैं और एक इंच में सीलाई का मार्जिन लेना है तो हमें 3.5 का मार्जिन लेना है तो 3.5 ऐंच का हफ हमें दोनों साइड में लेना है कि साढ़े तिन इन्च के इस तरीके से हम야 पर मार्ग करेंगे तो हास प्विन इस तरीके से इसका हाफ पॉइंट हम यहां पर मार्क कर लेंगे और इसका हाफ पॉइंट हम दूसरी साइड में भी मार्क कर लेंगे इस तरीके से ले रेना है एक साइड में हम इस तरीके से लेंगे और दूसरी साइड में हमें हमारी जो यह मार्किंगं यहां तक हमें इसे राउंट शेप देना है आपको इसे ले जाते हुए नीचे तक मिला देना है इस तरीके से इसे नीचे मिलाने के बाद में आपको इसे कितना रखना है या आपके तीरे पर आप डिपेंड करता है आपको इस तरीके से इसके साथ इसे नापना है जहां तक भी आपका ही आता है वहां तक आपको इसे मार्क कर लेना है अब हमें इसमें हमारा शोल्डर टू अपेक्स पॉइंट मार्क करना है तो इस तरीके से हम अपना जो शोल्डर टू अपेक्स पॉइंट है उस पर Mark कर लेंगे, Shoulder to Apex Point Mark करने के बाद में, आपको इस तरीके से इसे यहां पर रखना है, वो जो आपका Apex to Apex Point है, वो नया ड्रॉ कर लेना है, इस तरीके से आपको यह ड्रॉ करना है, अब हमें अपना Apex to Apex Point इस वाली लाइन से Mark करना है, तो इस लाइन से हमें, इसमें हमारा सिलाई का Marginate है, इसलिए हम 4 इंच पर Mark करेंगे, अगर आपका सिलाई का Marginate नहीं करना है, तो आप इसमें से माइनस 1.5 इंच करके 3.5 इंच पर भी Mark कर सकते हैं, अब हमारा जो Apex Point ह यह यहां पर आएगा, Center Point हमारा यह बनकर तयार होगा, अब हमें अपने इन दोनों Points को कहां पर Cross करना है, यह देख लेना है, इन दोनों को Cross करने के लिए, जो Apex Point, Shoulder to Apex Point से हमने, हमारा जो टुक्की का Marking था, उससे हमने डेरिंजी से नीचे लिया था, इस वाली Marking में, हम इस तरीके से जो हमारा यह Corner है, इस तरीके से तीर्चा मिलाना है, और हमें देखना है कि यहां कहां पर Cross होता है, और कहां पर यह Plus बना रहा है, जहां पर भी इसका Plus बनेगा, वही से हमें इन दोनों Points को Join कर देना है, इस तरीके से हमें इन दोनों Points को Join कर देना है, इस तरीक तक्से वो कितना देना है यह देखना होगा टक्स के लिए हमें अपना तीरा और हमारे जो बेल्ट बना कर तयार किया है यह दोनों पार्ट्स को लेना है इन दोनों पार्ट्स को हम इस तरीके से रखेंगे मार्जिन हमें हटा कर इसे रखना है उसके बाद में यह हमारा जितन JAMA 3,2 में 10 50 2019 हैं मैं जड़ूं गिर अब ERIC रहा है यहां पर हमने जो 1.75 एक्सेट सरीके से हमें इन दोनों Correct निकालनाँ है और इस सेंटर को निकालने के बाद में cut, À. ड falls में इस लाइन को नीचे तक लेकर जाना है इस तरीके से हम इसे नीचे तक लेकर जाएंगे और अभी मैंने आप को बताया है कि हमें इसमें dart कितना लेना है, तो जो आपका belt है। और आपके तीरे को इस तरीके से रखना है और ये वृला जो पार्ट आपका मार्जिन के भी न आ रहा है उसे हम मेजर करेंगे हमारा यह सारे चैशे से एक पॉइंट कम आया है हमने अभी इसे मेजर किया अभी से हमें मार्किंग करना है तो 16 52 से एक पॉइंट कम मतलब इसका हम हाफ कर और इस तरीके कर लेना है और जो ये अंदर का मार्जिन निकल कर आएगा ये वाला मार्जिन हमारा डार्ट का मार्जिन होगा इस तरीके से मार्किंग करने के बाद जो हमारा अंदर वाला पार्ट है ये हमारे डार्ट का मार्जिन होगा इस तरीके से हम दोनों को आपस में मिला लेंगे इसके बाद में हमें हमें इसमें अहाफ इंच का सिलाई का मार्जिन रखना है अब हम इसे कटिंग कर लेते हैं अब हमें इसे डबल कटोरी बना कर तयार करना है तो इसके लिए हमें क्या करना है यह जो हमारी मार्किंग है इसका हमें हाफ करना होगा यह हमारा 10 है तो इसके हाफ पर हमें मार्किंग करना है इस तरीके से आपको इसे मेजर करना है 5 इंच पर आप एक मार्किंग करेंगे इससे हमें 1 इंच डाउन आना है इस तरीके से इसके बाद ने हमें इसे यहां से इस तरीके से मिला देना है आप चाहें तो इसे बीच में से कट करके और इसमें सिलाई का मार्जिन लेकर बीच में से सिलाई भी कर सकते हैं और आप चाहें तो इसे डायरेक्ट इसी तरीके से स्टिच भी कर सकते हैं यह हमारा डबल कटोरी हमें बना कर तयार करना है डबल कटोरी हमारी इसी तरीके से स्टिच हो जाएगी हमें यहाँ अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है इसके नेक को भी हम कट कर लेंगे इसके बाद में जो यह हमारा अंदर का ड्राफ्टिंग टक्स वाला पॉइंट है इसे भी हमें कट कर लेना है और इसे हमें इसी तरीके से स्टिच करना है जो आपकी एक्स्ट्रा कटोरी बाहर जा रहा है इसे आपको इस तरीके से तीरचा करके इसके बराबर कर लेना है और इस तरीके से जब हम इसे स्टिच करेंगे तो यह हमारा परफेक्ट कटोरी का शेप इसमें बनकर तैयार हो जाएगा इस तरीके से हमने कटोरी की कटिंग की है हमें इसके अकोर्डिंग हमने अपने बेक पार्ट को किस तरीके से कटिंग करना है यह देख लेता है हमें जो हमारा आर्म होल जहां पर हमने ड्रो किया है उससे हमें हाफ से हाफ इंच इस तरीके से मार्क करना है इस तरीके से हमने हाफ से हाफ इंची से आर्म होल पे से नीचे लेकर आना है और नीचे हमें ये हमारा बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए नीचे से हमें हमारा जो बेल्ट है उसका मारजिन अंदर की तरफ दबाते हुए इसके उपर इस तरीके से रखना है इस तरीके से आपको मिलाते हुए स्ट्रेट रखना है और आपको अपना मार्जिन इसमें देख लेना है तू इंचेस का हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन है तो तू इंचेस पर हम इस तरीके से उपर से भी तू इंच पर मार्क करेंगे और नीचे भी हम इसमें टू इंच पर मार्क करेंगे मार्किंग करने के बाद हम स्ट्रेट लाइन ड्रो करेंगे इस तरीके से लाइन ड्रो करने के बाद में यह लाइन हमारी स्ट्रेट होनी चाहिए और जितना भी आपका यह क्रोस आता है इस तरीके से रखने के बाद आपको यह जितना भी क्रोस आ रहा है इसे हम measure कर लेंगे इस तरीके से यह हमारा सवा इंच जो है क्रोस आ रहा है इसका हम double करेंगे और double हमें अगर आपका two point आ रहा है तो आप इसे four point रख सकते हैं इस तरीके से four point पर mark करना है और आपको यहाँ पर इसे length के साथ में मिला देना है यह आपको minus जरूर करना है इस तरीके से हमारे यह जो main length है वो इतनी होगी हमारे blouse की हमें इसे यहाँ से cut करना है इसे हमें हमारे दोनों point मिले हैं उसमें थोड़ा सा इस तरीके से round का shape देते हुए हमें मिलाना है इस तरीके से हम अपनी marking के साथ इसे मिला देंगे अब हमें इसमें neck के shape को draw करना है तो जितने भी आपको shoulders रखने हैं सबसे पहले हम shoulder की marking करेंगे तो shoulders हमारे 2 inches के हैं तो 3 inches पर हमें इस तरीके से mark करना है इसके बाद में नीचे के आपको पट्टी कितनी रखनी है उस पट्टी के according नीचे से mark करेंगे तो हमें 3 inches 3.5 inches की हम पट्टी रखेंगे तो 4.5 inches पर नीचे से mark कर लेंगे तो ये जो हमारे नीच की लेंथ है अपने आप ही आ जाएगी इसके बाद में जितनी आपकी ये नीच की चोड़ा ही आ रही है 3.5 inches हमारे नीच की broadness आई है 3.5 में एक point कम इसी तरीके से यहाँ पर भी हमें mark करना है और उपर से ये जितना है और एक बाक्स बना कर तयार करेंगे और इसमें अपने नीच के शेप को हम ड्रो कर देंगे इस तरीके से हम अपने सभी mark इंगे और बाक्स बना कर तयार करेंगे इस तरीके से बाक्स बनाने के बाद में हमें राउंड शेप देना है हमारे नेक का यह हमारे नेक की मार्किंग कंप्लीट हमारे बेक पार्ट की भी मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है अब हमने जो उपर से ये हाफ इंच हमारे आर्मूल के नीचे मारक किया था हमारे आर्मूल को हमें यहां तक इस तरीके से मिला देना है यह वाला हमारा आर्मूल है बेक का अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं कि हमें अपने नेक को भी कट कर लेना है इस तरीके से हमने अपने कटोरी ब्लाउस की कटिंग और स्कीशिंग कर लिए नेक्स्ट वीडियो में हम इसे फैब्रिक पर कट करना सीखेंगे और हम इसकी स्टिचिंग भी करेंगे अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले थेंक यू फॉर वाचिं झाल वाजियो